नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं जितेंद्र शुक्ला, आप देख रहे हैं digital advice. रात के आठ बज चुके हैं और समय हो गया CCC online test का। तो ज्यादा से ज्यादा लोग जुड़ जाइए। जो लोग जुड़ चुके हैं वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। साथ ही साथ जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे आपको CCC से रिलेटेड जो भी लेटेस्ट अपडेट आएगी, examination date, admit card, result, certificate, जो भी अपडेट आएगा वो अपडेट आपको मिलता रहेगा। साथ ही साथ digital advice बहुत ही जल्द लेटेस्ट कोर्सेज लॉन्च करने वाला है, तो उन कोर्सेज की भी जानकारी आपको मिलती रहेगी। और नोट्स पीडीएफ के लिए आप लोग क्या करेंगे, हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिएगा, ग्रुप को नहीं, ग्रुप बहुत जल्दी बंद होने वाला है, तो आप चैनल को क्या करिएगा, जुड़िएगा वहां पर। वहां पर समय समय पर नोट्स भी मिलते रहेंगे CCC से रिलेटेड, साथ ही साथ कंपटीशन रिलेटेड भी नोट्स आपको वहां पर उस चैनल पर मिलते रहेंगे। लोगो, हम लोगों का जो चैनल का लोगो है वही लोगो वहां पर क्या है लगा है, बुक लगी हुई है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। राइटर में हेडिंग वन लागू करने पर डिफॉल्ट फॉन्ट साइज क्या होता है? A option 14, B option 20, C option 18.2, D option 22.2। 5 second का टाइम रहेगा, आप कमेंट या चैट में राइट आंसर दे सकते हैं। गुड, बहुत बढ़िया। चैट में राइट आंसर कुछ लोगों ने दे दिया है, तो बिल्कुल इसका जो राइट आंसर होगा ये होगा सी, ठीक है। एक बार आपके एग्जाम में आ चुका है ये। राइटर में हेडिंग वन जब भी हम लागू करेंगे तो डिफॉल्ट फॉन्ट साइज वहां पर क्या हो जाएगा, 18.2। याद कर लीजिएगा, हेडिंग वन 18.2 डिफॉल्ट फॉन्ट साइज हो जाएगा। Next question number second, writer में बुलेट पॉइंट इंसर्ट करने की शॉर्टकट की क्या होती है? A option shift plus F eleven, B option shift plus F twelve, C option shift plus F ten, D option shift plus F nine. Five seconds हो हैं, बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। गुड, बहुत बढ़िया। चैट में कुछ लोगों का राइट आंसर आना स्टार्ट हो गया है, तो बिल्कुल जो इसका राइट आंसर होगा बताइएगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा ये आपका होगा शिफ्ट प्लस एफ ट्वेल्व, ठीक है। शिफ्ट प्लस एफ ट्वेल्व जैसे ही प्रेस करेंगे तो हमारा क्या होगा, बुलेट इंसर्ट हो जाएगा। बुलेट पॉइंट क्या हो जाएगा, इंसर्ट हो जाएगा शिफ्ट प्लस एफ ट्वेल्व प्रेस करने पर, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड को discuss करते हैं। राइटर में नंबर लिस्ट इंसर्ट करने की शॉर्टकट की क्या होती है? A option F twelve, B option F eleven, C option F nine, D option F four. Five seconds है। गुड, बहुत बढ़िया। चैट में राइट आंसर आने लगा। इसका जो राइट आंसर होगा ए होगा एफ ट्वेल्व, ठीक है। जैसे ही आप एफ ट्वेल्व प्रेस करेंगे नंबर लिस्ट क्या होगी, आपके डॉक्यूमेंट में इंसर्ट हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर, कैल्सी अपने डॉक्यूमेंट फाइलों के रूप में स्टोर करता है। A option worksheet, B option workbook, C option notebook, D option Excel sheet. Five second से बताइएगा राइट आंसर क्या होगा, और दिमाग लगा के इस क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा। अच्छा क्वेश्चन है, आ भी चुका है।
तो गुड, बहुत बढ़िया, बिल्कुल जिसका राइट आंसर होगा बी होगा, वर्कबुक होगा, ठीक है। वर्कबुक में क्या होगा, जब भी हम लोग काम करते हैं कैल्सी या एक्सेल में और जब सेव करते हैं, ठीक है, तो वो एज अ वर्कबुक सेव होता है। मैं रिपीट कर रहा हूं, एक्सेल हो या कैल्सी हो, दोनों में ही जब आप सेव करते हैं तो सेव एज अ वर्कबुक वो होता है, ठीक है। तो बी ऑप्शन इसका क्या होगा, राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नलिखित सभी स्टोरेज मीडिया में रीड और राइट क्षमताएं हैं सिवाय A option flash memory, B option hard disk, C option floppy disk, D option CD ROM. Five second में बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। और सभी लोग प्रॉपर प्रिपरेशन करते रहें, एग्जाम लेट हो रहा है, चल रहा है, ठीक है, लेकिन हमें अपनी प्रिपरेशन को कंटिन्यू रखना है, ठीक है, और अच्छे ग्रेड के साथ पेपर क्लियर करना है, तो कंटिन्यूटी बहुत जरूरी है। तो लगातार रोज कुछ ना कुछ पढ़ते रहिए। गुड, बहुत बढ़िया, चैट में राइट आंसर आने लगा। तो बिल्कुल यहां पर डी ऑप्शन राइट होगा। सीडी रोम में सिर्फ रीड एंड राइट नहीं कर पाएंगे, सीडी रोम में रीड राइट नहीं कर पाएंगे बार बार, जबकि बची हुई जितनी भी मेमोरी है, फ्लैश मेमोरी हो, हार्ड डिस्क हो या फ्लॉपी डिस्क हो, ठीक है, तीनों में ही हम लोग क्या कर सकते हैं, बार बार रीड भी कर सकते हैं और राइट भी कर सकते हैं। तो यहां पर डी ऑप्शन क्या होगा, राइट होगा। सीडी रोम में रीड और राइट की क्षमताएं नहीं है, ठीक है, और सभी में क्या है, रीड एंड राइट की क्षमताएं हैं। क्लियर है। Next question number six, hard disk को स्पेस स्टोरेज समझा जाता है। A option temporary, B option non permanent, C option non volatile, D option none of the above. Five seconds हैं। गुड, बहुत बढ़िया, चैट में राइट आंसर आने लगा है। तो बिल्कुल जिसका राइट आंसर होगा ये होगा आपका नॉन वोलाटाइल, ठीक है। हार्ड डिस्क हो गया आपका, पेन ड्राइव हो गई, मेमोरी कार्ड हो गए, सीडी डीवीडी हो गई, ब्लूरे डिस्क हो गया, फ्लॉपी डिस्क हो गया, मैग्नेटिक ट्रैप टेप हो गया, मैग्नेटिक ड्रम हो गया, ये जितने भी स्टोरेज डिवाइस हैं सभी के सभी क्या हैं, नॉन वोलाटाइल हैं, ठीक है। नॉन वोलाटाइल का मतलब ये होता है कि जिसका डेटा ना जाए लाइट ऑफ होने के बाद भी, ठीक है। तो हार्ड डिस्क को नॉन वोलाटाइल स्टोरेज समझा जाता है, सी ऑप्शन राइट होगा। Next question number seven, writer में टेम्पलेट इंसर्ट करने की शॉर्टकट की क्या होती है? A option control plus shift plus N, B option control plus alt plus N, C option control plus N, D option shift plus N. Five seconds है। गुड, बहुत बढ़िया, चैट में कुछ लोगों का राइट आंसर आना स्टार्ट हो गया है। तो इसका जो राइट आंसर होगा बिल्कुल होगा ए होगा, control shift plus N. Control plus shift plus N किस लिए यूज होता है?
टेम्पलेट इंसर्ट करने के लिए होता है, ए ऑप्शन राइट होगा। Next question number eight, computer hacking एक कानूनन अपराध है, ए ऑप्शन है ट्रू, बी ऑप्शन है फॉल्स। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया स्टूडेंट्स का राइट आंसर आने लगा है और ए ऑप्शन इसका राइट होगा, ये ट्रू है बिल्कुल। जब भी आप कंप्यूटर हैकिंग करते हैं तो एक तरीका का क्या है, कानूनी अपराध है। और जो बिना कानूनी अपराध के हैकिंग होती है उसको बोलते हैं इथिकल हैकिंग। इथिकल हैकिंग गैर कानूनी है, नॉर्मल हैकिंग कानूनी है मतलब गैर कानूनी है, ठीक है, जबकि इथिकल हैकिंग, हैकिंग जो है कानूनी रूप से की जाती है, ठीक है। लीगल जो है इथिकल है, नॉन लीगल जो है वो आपका नॉर्मल हैकिंग है, ठीक है। तो यहां पर जो बोला है कंप्यूटर हैकिंग एक कानूनी अपराध है, ये सत्य होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन, यूएसएसडी में पहले एस का क्या मतलब है? A option service, B option supplementary, C option secure, D option software. Five seconds है, आ चुका है ये क्वेश्चन। और यूएसएसडी का फुल फॉर्म कमेंट करके बताइएगा, उम्मीद है सभी को पता है, इजी है लेकिन फिर भी कमेंट करके बताइएगा यूएसएसडी का फुल फॉर्म क्या होगा। और यहां पर पहले एस का जो मतलब होता है बी सप्लीमेंट्री होता है, ठीक है। क्या होता है? फर्स्ट एस का मतलब सप्लीमेंट्री होता है, क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन को discuss करते हैं। नाबार्ड बी शिवरामन कमेटी की रिकमेंडेशन पर बनाया गया था। ए ऑप्शन है फॉल्स, बी ऑप्शन है ट्रू, फाइव सेकंड्स है। और जल्दी से सभी लोग लाइक कर दीजिएगा, साथ ही साथ सभी को शेयर करना है। हमारा संकल्प शिक्षा से बदलाव तक, और ये तभी संभव होगा जब आप लोग ज्यादा से ज्यादा क्या करेंगे, शेयर करेंगे। और चैट में काफी सारे स्टूडेंट्स का राइट आंसर आने लगा है, बिल्कुल ये ट्रू है, याद कर लीजिएगा, एक बार एग्जाम में आ चुका है। नाबार्ड बी शिवरामन कमेटी की रिकमेंडेशन पर बनाया गया था। तो ये थे आज के ऑनलाइन टेस्ट के क्वेश्चंस। मिलते हैं कल शाम सात बजे, रात आठ बजे और रात नौ बजे नए ऑनलाइन टेस्ट में नए क्वेश्चंस के साथ। और अभी नौ वाली क्लास दो दिन से नहीं चल रही है, आज भी नहीं होगी, लेकिन कल से नौ वाली क्लास आपको नए प्रारूप में नए तरीके से मिलेगी, टॉपिक वाइज मिलेगी, ठीक है। तो कल से कुछ नया और कुछ अच्छा करते हैं, ठीक है, रात नौ वाली क्लास में, आज भी नहीं होगी, कल से होगी। गुड बाय, प्रिपरेशन करते रहिए।